हेलो एवरिवन, आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल टेक्निकल ड्रोएंग में स्वागत है आज के क्लास में हम आइसोमेट्रिक व्यू टू और्थोग्राफी पोर्जेक्शन का प्रोब्लम 11 सॉल्व करेंगे जो अबजेक्ट हमें दिया गया है इस अबजेक्ट का तृतिये कोनिये पर्चेप में हमें और्थोग्राफी पोर्जेक्शन ड्रोब करना है तो यहां देखिए फ्रन्ट व्यू जो है हमें लेट साइट दिया गया है तो लेट साइड अगर फ्रन्ट व्यू होगा तो तृतिये कोनिये पर्चेप में लेट साइड ही बनेगा थर्ड क्वाड एंड में और साइड व्यू जो है वो राइट साइड दिया गया है तो साइड व्यू राइट साइड में फोर्थ क्वाड एंड में बनेगा और top view जो है front view के ओपर always second quadrant में बनेगा तो चलिए start करते हैं यहाँ देखिए front view का जो length दिया गया है हमें 60 mm दिया गया है और इसका height जो है वो 40 mm है तो सबसे पहले हम इसका जो length है 60 mm हमें दिया गया है उस length को horizontal line के parallel line जो हमने लिया है उस line पे 60 mm पॉइंट लेंगे और इसके बाद इसका जो height हमें दिया गया है 40 mm इस height को 40 mm vertical line के parallel line में लेंगे और इसके बाद नीचे से जो length हमें दिया गया 60 mm उसे point लेंगे और उपर से measure कर लेंगे यह हमारा 40 mm है अत्वा नहीं यदि 40 mm नहीं हो रहा है तो उसी point के सीधे में 40 mm हमें point दे लेना है इसके बाद इस line को continuous thick line से draw कर देना है इसके बाद इस हमने 40 mm line लिया है height उसका उस दोनों point को भी continuous thick line से draw कर देंगे और इसे नीचे के point से से मिला लेंगे 60 mm जो point हमने लिया था इस point में इसे मिला लेंगे इसके बाद यहां देखिए 20 mm के बाद जो है वो नीचे line आया है vertical line तो हम यहां से 20 mm point ले लेंगे left side के उपर point से और इसके बाद नीचे से भी 20 mm point ले लेंगे ताकि हमारा line जो है वो सीधा state खीच सके हम इसके बाद यह दोनों 20 point को आपस में मिला के उपर से हमें 30 लेना है चुकि यह असपेस हमारा 10 है इसलिए 30 point नीचे तक आएगा तो 30 में point लेकर इस line को हम row कर लेंगे इसके बाद इस right side के point से उपर की और 10 mm point लेकर यह जो वर्टिकल लाइन हमने ड्रोग किया है उस line को इसमें मिला लेंगे यहां देखिए यह जो हमारा इसका length और इसका height जो है वो 50 50 mm तो यहां से हम 50 mm point ले लेंगे उपर क्योड दोनों साइट से ले ले लेंगे 15 mm और इस point को आपस में मिलाते हुए इसके बाद उपर का जो inclined surface है यहां देखिए उपर का जो inclined surface है यह भी हमें दिखाए देगा चुकि inclined है तो यहां पर 10 हो गया और यहां 15 हो गया तो यह पुरा हमारा height जो 40 दिया गया है तो यह हमें यहां से 15 दिखाए देगा तो यह हमारा height अल्रेड़ी automatic माप पर देख लिजिए यह 50 हमारा यहां मिलेगा आपको तो यह 15 दुन साइट में हमें मेजर कर लिया है यह सही है हमारा तो इस परकार हम front view draw कर लिया है इसके बाद side view draw करेंगे side view का जो height होगा वो front view के height के equal होगा और इसका जो side view का जो length दिया गया है हमें 40 mm दिया गया है तो सबसे पहले हम 40 mm उसका जो length है उसे horizontal parallel line के उपर point लेंगे और इसके बाद इसका height जो है 40 mm point लेंगे और इसे continuous ठीक line से draw कर लेंगे इसके बाद ये जो हमने 40 mm लिया है उपर से ठीक उसी के parallel नीचे point से 40 mm point लेंगे और point लेकर इसे उपर से मेजर करना हमें कि इसका height जो है वो हमें 40 mm मिल रहा है अथवा नहीं यदि point अगर उपर नीचे हो रहा friend तो इसको आप सही धंग से 40 mm के सामने point ले लिजे और इसे continuous ठीक line से आप इसे draw कर लिजे इसके बाद देखिए ये नीचे का जो surface है ये line दोनों आपस मिला हुआ है तो इस line को हम continuous ठीक line से या object line के सहाइता से इसे मिला लेंगे इसके बाद यहां देखिए इसका ये जो surface इसका height 10 mm है तो इस point से हम 10 mm लेंगे और right side से भी 10 mm point लेकर हमें इसे line को draw करेंगे लेकिन ये जो line है हमारा वो left side से 20 है यहां देखिए 20 mm दिया गया है तो 20 mm तक point लेकर हमें इसे 20 mm तक ही continuous ठीक line से draw करना है इसके बाद उपर की ओर देखिए उपर की ओर गया है हमारा 15 mm तो उपर हम 15 mm 20 mm point लेकर ताकि line हमारा straight हो इसे लिए 20 mm point ले लेंगे और उस point की साहिता से vertical line draw करेंगे जो हमारा 50 mm height होगा 50 mm height और point लेकर इसे draw कर लेंगे इसके बाद यहां 50 mm आने के बाद यह जो line है inclined line यह दोनों इस point से जाके match हुआ है तो ठीक उसे लिएकर हम यह दोनों point को inclined line की साहिता से ही आपस में मिलाएंगे continuous thick line के द्वारा इसके बाद यह जो surface से देखिए यह दोनों line आपस मिला है तो ठीक इस लिएकर हम यह line को भी continuous thick line की द्वारा मिलाएंगे तो यह हमने side view draw कर लिया है इसके बाद front view के उपर हम top view draw करेंगे तो top view का जो भी length होगा वो हमारा front view के length के equal ही होगा 60 mm तो 60 mm में point ले लेंगे second quadrant में चुकि हमारा front view third quadrant ने बना है तो front view always front view top view always front view के उपर ही बनता है इसलिए top view हम second quadrant में draw करेंगे इसके बाद इसका top view का जो height है वो 40 mm point लेंगे इसके बाद इसे continuous thick line से draw कर लेंगे इसके बाद हमने 60 लिया था इसका length इसे भी continuous thick line के द्वारा draw कर लेंगे इसके बाद इसके बाद यह जो हमने 60 mm लिया है इस point से 40 mm में इसे मिलाते हुए इस line को draw कर देंगे इसके बाद देखिए यह जो surface है 20 हमें यहाँ पर दिखाना है तो इस surface के लिए हम इस point से left side से 20 mm point लेंगे और उपर side से 20 mm point लेंगे इसके बाद दोनों point को मिलाते हुए हमें continuous thick line draw करना है देखिए दोनों point को मिला लिए इसके बाद इसे continuous thick line से मिला रहना है इसके बाद देखिए यह दो surface जो है वह भी दिखाए देगा इसमें add हो जाएगा तो यह हमारा 20 है total हमें 40 दिया गया है तो 20 यह और 20 यह वाला तो 40 हो जाएगा तो इसके बाद हम यहाँ से इस point से जो vertical line है उस line में 20 में 20-20 दो part में divide करेंगे और इसके बाद right side से भी 20 mm point लेंगे और लेकर इस दोनों point को आपस में मिलाते हुए continuous thick line ड्रो कर लेंगे जो इस surface को दो part में डिवाइड करेंगा दोनों 20 mm का होगा इसके बाद जो हमारा first quadrant बच गया है इस quadrant में projection ड्रो करने के लिए हमें top view के height के बरावर 40 mm point लेंगे और इसके बाद front view के length के बरावर इसका यहां भी 40 mm point लेंगे और उपर से 40 mm यहां से point लेंगे point लेकर इसे भी length से measure करके देखेंगे यह हमारा 40 correct होना चाहिए इसके बाद continuous thin line ड्रो करेंगे light line रहेगा यहां से इस हाइट को continuous thin line से मिलाएंगे और इसके diagonal को इस प्रकार मिलाना है इसके बाद जितना भी projection है वह हमें ड्रो करना होगा तो यहां देखिए जो 20 mm हमने यहां पर ड्रो किया था इस 20 mm का यहां पर hidden line आएगा और यहां पर light line projection line के लिए और यह जो है hidden line हमारा इस projection में आके मिलेगा तो यहां से hidden line और इसके बाद यह projection light line से मिलाएंगे तो इस प्रकार आप सभी projection को मिला लिजे continuous thin line के द्वारा इसके बाद eraser की साहिता से जो extra line होगा उसे erase कर लेंगे और इसके बाद extension line की साहिता से सभी dimension को हमें दिखाना है extension line extension line यहां भी जिस जगा हमें dimension दिखाना है सभी जगा हमें extension line डोग करना होगा जगा हमें प्रकार आप सभी जगा हमें प्रकार आप सभी जगा हमें दिखाना है जगल वगा हमें यहां है तोग में प्रकार आप सभी जगा है आप माल आपा हमें आप हमें तर आप साबकितों अडिवां इसके बाद इक्वल डिस्टेंस में डामेंशन लाइन ड्रो करेंगे जो की अब्जेक्ट लाइन से थीन होगा ओल्वेश ध्यान रखेगा फ्रेंड ओल्वेश डिमेंशन लाइन जो होता है वो अब्जेक्ट लाइन से थीन होता है अब्जेक्ट लाइन से एक्वल डिस्टेंस पर आपको ड्रो करना है इसके बाद जो एरो हेट का रेशियो सभी इंड में इक्वाल होगा और सभी एरो को अच्छी तरह फिल्ड अप करना है अच्छी तरह करना है अच्छी तरह करना है इसके बाद जो टैमेंशन वहलू हमें दिया गया है अब्जेक्ट में उसे हम लिखेंगे फ्रांट व्यू का जो लेंथ है 60 इसके बाद साइड व्यू का 40 इसके बाद ये हमारा 10 15 15 15 40 mm 20 20 तो इस प्रेकार हमने सभी डाइमेंशन को इंडिकेट कर लिया है इसके बाद लेट साइड में हमारा फ्रांट व्यू है तो इसे हम इसके नीचे फ्रांट व्यू लिखेंगे इक्वल हाइट में फ्रन्ट व्यू शाइड व्यू इसके बाद टॉप व्यू इसके बाद तीनो व्यू ड्रो करने के बाद हमें परचेप में हमें थिरिव्यू ड्रो करना है तो इसलिए हम इसके नीचे थार्ड एंगर प्रोजेक्शन का सेंबोल आपको ड्रो करना है फ्रेंड हमने पिछले वीडियो में अपलोड कर दिया था कि तृतिये कोनिये परछेप एंड पर्थम कोनिये परछेप का सेंबोल किस प्रकार बनाया जाता है वहाँ से आप उसे आप सीख सकते हैं कि वो किस प्रकार ड्रोग किया था है तो आसा करता हूँ सभी को तिरितिये कोनिये परचेप में तिरिवीड रोग करने के लिए आ गया होगा यदि आज का वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो इसे लाइक करें आपके फ्रेंड्स जिने इसकी जरुवत है शेयर करें और यदि आपने अभी तेक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किर्पया करके इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे द्वारा अपलोड के लेटेस्ट यूजफूल वीडियो का नोटिपिकेशन आपको मिलता रहे थैंक्यू